So hello everyone, once again very welcome back to video. So finally यार CSAB counselling 2023 का आपका schedule जो है रिलीज हो चुका है। किस डेट से आपका registration होगा, कब आपको choice filling करना है, किस तरीके से आपको सारी चीज़ें, सारा प्रोसेस यार इस वीडियो में हम लोग यार पूरा जो है प्रोसेस आप सभी को यार मैं जो है बताने वाला हूँ कि आखिरकार किस किस डेट को यार सारा जो CSAB 2023 का यार स्पेशल राउंड का यार schedule जो आ चुका है इसके बारे में यार जो है पूरा मैं जो है डिस्कस करने वाला हूँ। तो मेक श्योर यार वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, मेक श्योर वीडियो को एंड तक देखना है ना। यहाँ पे इसे देख सकते हो CSAB counselling 2023 special round schedule यहाँ पे देख सकते हो। जैसे कि यार आपको पता होगा कि N I T, I I S T हो गया, आई ट्रिपल I T हो गया है ना, ये सभी G F T I college है, ये सभी जो है आपको CSAB counselling में पार्टिसिपेट कर रही होती है। सबसे पहले यार अगर जो बात करें कि आपका जो है registration का प्रोसेस में क्या क्या होगा, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो online request for category restoration starts आपका संडे थर्टी जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री से यार, यानी कि ये प्रोसेस यार वैसे स्टूडेंट्स के लिए है जैसे कि यार josaa counselling में आपने पार्टिसिपेट किया होगा तो josaa counselling में यार आपको आपका यार यानी कि जैसे कि ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से हो, O B C, S C, S T category से हो, लेकिन यार आपका कैटेगरी रैंक के अकॉर्डिंग सीट नहीं मिल करके आपको जो है जनरल कैटेगरी यानी कि सी आर एल रैंक के बेसिस पे आपको कॉलेज का अलॉटमेंट हुआ था, तो इसमें यार जो है आप लोग चेंजेस करवा सकते हो ताकि यार आपको जो है कैटेगरी रैंक का भी आपको बेनिफिट मिल सके CSAB counselling में, है ना। तो ये यार जो है प्रोसेस करवा सकते हो, यानी कि आपके पास कैटेगरी सर्टिफिकेट अगर जो रेडी हो चुका है तो ये सारा जो है Queries आप लोग सोल्व कर सकते हो, यानी कि कैटेगरी सर्टिफिकेट के लिए आप लोग वेरिफिकेशन ये सब करवा सकते हो, जिसका कि यार स्टार्ट होगा थर्टी जुलाई से एंड उसके बाद फिर इकतीस जुलाई को फाइनली आपका एंड हो जाएगा। उसके बाद फिर यार आपका नेक्स्ट अगर जो है प्रोसेस की बात करें तो display of vacancy after josaa round, यानी कि josaa राउंड counselling के बाद कितने सीटें स्पेशल राउंड counselling यानी कि CSAB counselling के लिए बच जाती है, तो वो यार पूरा हंड्रेड परसेंट कंफर्म जो है नंबर पता चल पाएगा कि, आगे, कि आखिरकार CSAB counselling के लिए कितने नंबर ऑफ सीटें जो है वैकेंट है, तो वो भी रिलीज होगा। एंड उसके साथ साथ जो है आपका registration हो गया, फीस पेमेंट हो गया एंड ये सब सारा जो है प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा आपका तीन अगस्त से। उसके बाद फिर यार registration and payment of special round enrolment fees, यानी कि यार आपका registration करने के बाद जो फीस का पेमेंट होता है, जैसे कि यार आपको पता है कि CSAB counselling में फीस जो यानी कि सीट एक्सेप्टेंस फीस होता है वो आपको स्टार्टिंग में ही पेमेंट कर देना पड़ता है, तो वो जो है आपका सात अगस्त को फाइनली आपको करना पड़ रहा होगा। उसके बाद फिर choice filling जो है आपका लास्ट जो है एंड होगा आपका आठ अगस्त को, यानी कि choice filling फाइनली एंड हो जाएगा, choice filling आपका लॉक हो जाएगा आठ अगस्त को। तो अगर जो है आप भी चाहते हो कि आपको आपके रैंक के बेसिस पे हंड्रेड परसेंट कन्फर्म जो है आपको यार आपका top N I T, triple I T, G F T I college मिल पाए, तो इसके लिए जो है counselling Guidance में एनरोल कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो एक स्टूडेंट सबसे बड़ा मिस्टेक वैसे स्टूडेंट यार जिनका टेन थाउजेंड रैंक है उसे अभी तक कॉलेज का अलॉटमेंट नहीं हुआ पड़ा है, वैसे स्टूडेंट जिसका रैंक सोलह हज़ार है उसे जो है आप लोग देख सकते हो एन आई टी जालंधर मिल गया है। एक स्टूडेंट यार जो है मेरे वीडियो के जो है कमेंट में करे हुए थे कि भैया मेरी E W S rank ten thousand है लेकिन अभी तक मेरे को कोई भी कॉलेज का अलॉटमेंट नहीं हुआ पड़ा है। एंड उसी के नीचे यार एक दूसरा स्टूडेंट जिनका कि सोलह हज़ार रैंक था, category rank same E W S category, उसे जो है कॉलेज का अलॉटमेंट हो गया है। उसके बाद फिर यार नीचे यही सेम स्टूडेंट्स ने जो है कॉमेंट करा हुआ है तूने शायद choice filling अच्छे से नहीं करी होगी। एंड उसके बाद फिर यार मैंने भी कमेंट करा हुआ है कि choice filling मिस्टेक, तो अगर जो यार आप choice filling में थोड़ा सा भी मिस्टेक कर देते हो तो आपको जो कॉलेज मिलना चाहिए, जो एन आई टी, जो ट्रिपल I T, जो G F T I college with top branch मिलना चाहिए, वो यार आपको जो है नहीं मिल पाएगा।
तो इसके लिए यार CSAB counselling Guidance, जैसे कि यार आपको पता है आठ आठ लाख रैंक तक भी N I T, triple I T, G F T I college मिल रहा होता है CSAB counselling के लिए। तो इसके लिए जो है आप लोग इनरोल कर सकते हो। इसमें जो counselling सपोर्ट टिल एडमिशन तक मिलेगा, one to one counselling support मिलेगा आपको। यार आपके रैंक के बेसिस पे मैं जो है कॉलेजेस का लिस्ट का पीडीएफ में सेंड करूंगा कि हाँ आपको इन्हीं सभी N I T, triple I T, G F T I colleges को आपको choice filling करना है, ताकि आपके रैंक के बेसिस पे जो सबसे टॉप से टॉप एन आई टी हो, टॉप ब्रांच हो, वो कंफर्म मिलेगा। इसका गारंटी मेरा है ना। josaa counselling में मैक्सिमम बहुत सारे स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट किया एंड लगभग सभी स्टूडेंट को सीट का जो है अलॉटमेंट भी हो चुका है ना। सो इसमें जो है इनरोल कर सकते हो। मेरा पर्सनल यार नंबर आपके पास रहेगा, आप कभी भी मेरे से जो है कॉल करके बात कोई भी अपना जो है डाउट क्लियर कर सकते हो। एक पर्सनल व्हाट्सएप ग्रुप बनाऊंगा, उसमें जो है सभी स्टूडेंट्स ज्वाइन होंगे। एंड जैसा कि यार आपको पता है N I T, triple I T and G F T I college जो है पार्टिसिपेट करता है। सो मेक श्योर यार इस counselling Guidance में इनरोल करने का जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इस counselling Guidance में आप लोग इनरोल कर जाना ताकि आपको आपके रैंक के बेसिस पे top N I T, triple I T, G F T I college का अलॉटमेंट हो सके, है ना। बहुत ही यार मिनिमम प्राइस मैंने रखा हुआ है। सो चलो यार अब जो है फाइनली इस वीडियो के हम लोग आगे बढ़ते हैं, फाइनली यार बात करते हैं। उसके बाद फिर यार देखो आपका choice filling जो है एंड हो जाएगा आठ अगस्त को। उसके बाद फिर display of CSAB round one का सीट अलॉटमेंट जो है आपका आठ अगस्त को आपको आ रहा होगा। उसके बाद फिर यार आपको फ्रीज, स्लाइड एंड फ्लोट का यार मीनिंग तो खैर आपको पता है, लेकिन यार एक न्यू जो टर्म होता है सरेंडर का CSAB counselling में, तो सरेंडर का मीनिंग ये होता है कि सरेंडर यानी कि जो सीट आपको अलॉटेड होगा वो आपने एक्सपेक्ट जो है आपने एक्सेप्ट कर लिया है and participate in CSAB special round two, यानी कि राउंड वन में जो सीट का अलॉटमेंट हो जाएगा उसे तो आपने एक्सेप्ट कर लिया है, लेकिन राउंड टू में भी आप पार्टिसिपेट कर रहे हो, तो सरेंडर का मीनिंग ये होता है ताकि सेकेंड राउंड में आपको उससे भी बेटर कॉलेज अलॉटमेंट हो सके। उसके बाद फिर यार नेक्स्ट प्रोसेस, नेक्स्ट जो होता है एक विड्रॉ का ऑप्शन होता है। विड्रॉ का मीनिंग ये होता है कि surrender allotted seat and not participate in CSAB special round two, यानी कि राउंड वन में ही आप आपको लग रहा है कि नहीं राउंड वन में ही मेरे को बहुत ही top N I T, triple I T, G F T I college जो मैं कॉलेज चाह रहा था वही कॉलेज मेरे को मिल चुका है, वही ब्रांच मेरे को मिल चुका है, मेरे को और भी नेक्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट नहीं करना है, तब आप विड्रॉ का ऑप्शन चूज कर सकते हो ताकि आप वो सीट, वो जो है सीट एक्सेप्ट हो जाएगा एंड नेक्स्ट राउंड counselling में आप पार्टिसिपेट नहीं करोगे, है ना। उसके बाद फिर यार एक नेक्स्ट जो है आपका एक टर्म होता है एग्जिट का। एग्जिट का सिंपल मीनिंग यही होता है कि आपको अगर जो राउंड वन में सीट का अलॉटमेंट नहीं होगा, अगर जो आप counselling से बाहर निकलना चाहते हो, बहुत सारे स्टूडेंट जो है यूपीटी counselling या फिर दूसरे counselling में पार्टिसिपेट किए हुए रहते हैं, तो फर्स्ट राउंड counselling के बाद जो है आप एग्जिट हो सकते हो ताकि आपका जो है सीट जो है आपका फाइनली फीस ये सब फाइनली रिफंड हो पाता है ना। एंड तो इसका मीनिंग यही होता है special round one and not willing to participate in the special round two, ताकि यार आपका फीस ये सब रिफंड हो जाएगा, है। तो एग्जिट का मीनिंग आपका ये हो रहा था। तो ये सब का जो है प्रोसेस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, डेट आठ अगस्त से आपका ग्यारह अगस्त के बीच में होगा। उसके बाद फिर यार आपका जो ऑनलाइन रिपोर्टिंग यानी कि ऑनलाइन रिपोर्टिंग का मीनिंग यही हुआ कि आपको राउंड वन में अगर जो सीट का अलॉटमेंट हो जाता है तो उसके बाद फिर यार आपको जो ऑनलाइन रिपोर्टिंग यानी कि पेमेंट करना पड़ रहा होगा आपको इंस्टीट्यूट के जो कॉलेज का अलॉटमेंट होगा। उसके बाद फीस टू एंड उसके बाद फिर यार डॉक्यूमेंट का अपलोड करना पड़ रहा होगा, रिस्पॉन्ड टू क्वेरी ये सब करना पड़ रहा होगा, यानी कि वेरीफाइंग ऑफिसर यानी कि कॉलेज की तरफ से आपको ईमेल आएगा, मैसेज आएगा, कॉल आएगा, तो वो सब सारा जो है आपको वेरिफिकेशन करना होगा। उसके बाद फिर यार last date to exercise surrender withdraw exit यानी कि ये सब सारा प्रोसेस करने का लास्ट डेट जो है आपका बारह अगस्त को हो रहा होगा।
Last date to respond the queries of document verification officer यानी कि 12 अगस्त 5 बजे तक रह रहा होगा, है ना। तो ये सब सारा प्रोसेस फर्स्ट राउंड counselling तक का होगा। एंड उसके बाद फिर CSAB स्पेशल राउंड counselling 2 यानी कि राउंड 2 का जो है आपका सीट का अलॉटमेंट आपका, अ, संडे यानी कि 13 अगस्त को आएगा। एंड उसके बाद फिर, फिर से राउंड 1 में ये सब सारा जो है प्रोसेस होगा। इसी तरीके से सारा प्रोसेस आपको सेकेंड राउंड में भी आपको फॉलो करना पड़ रहा होगा, है ना। तो ये यार जो है आपका पूरा प्रोसेस है CSAB counselling 2023 का। यार फिर से मैं यही एक बार यार फिर से जो है याद दिलाना चाहूँगा, अगर जो आप चाह रहे हो कि 100% कंफर्म आपकी रैंक के बेसिस पे कंफर्म टॉप से top N I T, triple I T, G F T I college का अलॉटमेंट हो सके तो फाइनली यार आपका CSAB counselling finally start भी हो चुका है। इस counselling Guidance के लिए इनरोल कर सकते हो। इनरोल करने का लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दी-, डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आ, आपको यार जस्ट जो है पेमेंट करना है, उसके बाद फिर आपका जो है मोबाइल नंबर हो गया, आपका registration, आपका जो है ईमेल आईडी मेरे पास आ जाएगा। उसके बाद फिर मैं आपको कॉन्टैक्ट करूंगा एंड उसके बाद फिर आपको जो है choice filling पीडीएफ ये सब आपको मैं प्रोवाइड कराऊंगा, है ना। सो मेक श्योर इस counselling Guidance के लिए इनरोल कर जाना।